Hello everyone, welcome back my YouTube channel. कैसी हो आप सभी? ऐसा करती हूँ आप सभी ठीक होंगे। आज मैं आपके लिए बहुत ही यूजफुल टिप्स लेकर आई हूँ। वीडियो को एंड तक वॉच करना। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर कर देना। यदि चैनल पर पहली बार आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, जैसे हम नाइफ़ को इस्तेमाल करते हैं, इस्तेमाल करते करते उनकी धार जो कम हो जाती है। मार्केट में हम इन्हें चढ़ाने जाते हैं तो बहुत पैसे मांगते हैं और फिर टाइम भी हमारा वेस्ट होता है। तो इस धार को हम घर पर ही अच्छी तरह से ठीक कर सकते हैं। तो हमारे घर पर जो नेल कटर होता है उससे हम इस धार को बहुत अच्छी तरह से ठीक कर सकते हैं। नेल कटर के अंदर कई पार्ट होते हैं जिनका हम कोई प्रयोग नहीं करते हैं। एक पार्ट के अंदर लाइनिंग लाइनिंग होती है, उस पार्ट से हम इस चाकू की धार को अच्छी तरह से सही कर सकते हैं। आप इससे किसी भी चीज़ की धार लगा सकते हो। और सीजर होती है, सीजर जैसे हम कपड़ा काटते हैं तो वो नहीं काटती हैं ना, तो सीजर की भी धार हम इससे लगा सकते हैं। और आपके घर में जो चीज़ हम जैसे काटने में इस्तेमाल करते हैं, नाइफ़ है, सीजर है, आप उनको अच्छी तरह से इससे धार लगा सकते हैं। एक बार हम इस तरह से नाइफ़ में धार लगा लेंगे, सीजर में धार लगा लेंगे तो ये काफ़ी लॉन्ग टाइम तक चलती है। और सीजर से जैसे हम पेपर वगैरह काटते हैं तो वो ना धार जो होती है वो ख़राब हो जाती है, मुड़ भी जाते हैं। बच्चे बहुत सारे क्राफ्टिंग के काम करते हैं तो उसकी वजह से ये हमारी सीजर ख़राब हो जाती है। देखिए, इस तरह से बड़ी सीजर का ही मैं प्रयोग करती हूँ, बच्चे भी मेरे इसी सीजर का इस्तेमाल करते हैं क्योंकि इससे ना क्राफ्टिंग का काम जो होता है बहुत अच्छा होता है। और फिर क्या होता है, इसमें ना जंग भी लग जाती है, जंग लगने की वजह से भी ये ख़राब हो जाती हैं। उसके लिए भी ये वैसलीन जो होती है बहुत ही बेटर होती है। आज वैसलीन के मैं आपको बहुत सारे उपाय बताऊंगी, वैसलीन से हम क्या-क्या चीज़ें अपने घर में जो ठीक कर सकते हैं। तो ये देखिए, मैंने एक वैसलीन ली है। वैसलीन से जैसे हम कोई चीज़ काटने के बाद, क्राफ्टिंग का काम करने के बाद इस तरह से वैसलीन लगा कर रख देंगे तो उसके बाद क्या होगा, इसमें जंग जो लगती है वो नहीं लगेगी। आई थिंक आपको ये टिप्स भी पसंद आई होगी। चलो चलते हैं नेक्स्ट टिप्स की तरफ आगे बढ़ते हैं। तो देखिए, हम ये लॉक जो इस्तेमाल करते हैं इनमें भी अंदर जंग लग जाती है, जिसकी वजह से ये जो हमारे लॉक हैं ख़राब हो जाते हैं। कभी लग जाते हैं, कभी नहीं लगते हैं, उसकी वजह से हम बहुत परेशान हो जाते हैं। कभी-कभी जाते टाइम इतने परेशान हो जाते हैं, लॉक हमारे लग के नहीं देते हैं। उसके लिए ये मैंने एक ईयरबड ली है। ईयरबड के बाद में मैंने इसमें वैसलीन लगाई है। वैसलीन लगाने के बाद मैं इसे अच्छी तरह से अंदर से क्लीन कर लूँगी, जिससे कि इसके अंदर जो जंग लगी हुई होगी वो बहुत अच्छी तरह से साफ़ हो जाएगी। हम इसमें पहले सरसों का ऑयल इस्तेमाल करते थे, सरसों का
उसकी वजह से हमारे लॉक ख़राब हो जाते थे। तो सरसों का ऑयल नहीं इस्तेमाल करना चाहिए, वैसलीन से इसकी सारी गंदगी निकल जाती है और लॉक जो होते हैं हमारे काफ़ी टाइम तक चलते हैं। और ये जो इसके अंदर ना जो कॉटन थी वो फंस गई है, मैं इसे निकाल रही हूँ क्योंकि अगर कॉटन इसके अंदर रह जाएगी तो लॉक लगाने में परेशानी होगी।
और ये मेरी कॉटन निकल चुकी है। इस तरह से हम सारी क्लीनिंग इसकी कर लेंगे। अब देखिए इस तरह से हम लॉक लगाएँगे ना, बहुत अच्छी तरह से लॉक लगेगा, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। और आप इसे लगाइए या बंद करिए तो देखिए मैं आपको कई बार लगा कर भी दिखा रही हूँ।
इस तरह से हम अपने घर की पुरानी चीज़ों को ठीक कर सकते हैं। I think आपको ये टिप्स भी पसंद आई होगी। चलो चलते हैं नेक्स्ट टिप्स की तरफ आगे बढ़ते हैं। तो ये देखिए, जैसे हम कोई मार्केट से चीज़ लाते हैं तो उसकी जो स्टिकर होते हैं, स्टिकर के बाद में जो गोंद होता है ना, वो हाथों से चिपकता रहता है, उसकी वजह से हम परेशान रह जाते हैं। जैसे किसी स्टिकर को हमें निकालना हो और उसके बाद गोंद को छुड़ाना बहुत मुश्किल हो जाता है। आज मैं आपके लिए बहुत ही बेस्ट यूजफुल आइडिया लेकर आई हूँ। तो जो स्टिकर होते हैं आप छुड़ा देते हो, छुड़ाने के बाद में हम जो वैसलीन होती है ना, वैसलीन को इस पर लगा दीजिए। उससे क्या होगा, इसके ऊपर जो गोंद होगा वो बहुत ही आसानी से छूट जाएगा और हमारे हाथ भी नहीं चिपकेंगे। तो ये बहुत ही बेस्ट तरीका है, एक बार आप ट्राई करके देखना। तो स्टिकर हमें बहुत सारी चीज़ों से छुड़ाने पड़ते हैं, जैसे कोई कुकर है, भगोना है, उसके लिए आप इस वैसलीन का प्रयोग कर सकते हैं। और जैसे छुड़ाने के बाद फिर हम उसे वॉश कर देंगे तो हमारी चीज़ एकदम क्लीन हो जाएगी। आई थिंक आपको ये टिप्स भी पसंद आई होगी। देखिए नेक्स्ट टिप्स में मैं इसका स्टिकर छुड़ा रही हूँ, क्योंकि उसका स्टिकर कागज़ का था, वो नहीं छूटा है और ये स्टिकर आसानी से छूट रहा है। और स्टिकर छुड़ाने के बाद में जैसे हाथ चिपकते हैं, देखा होगा आपने, जैसे कोई चीज़ पकड़ने में हमारे हाथ चिपकते हैं तो वो नहीं चिपकेंगे। एक बार आप वैसलीन लगा दीजिए। वैसलीन लगाने के बाद में आप जो कपड़ा होता है, सूखे कपड़े से आप इसे पोंछ दीजिए। पहले तो ड्राई करके पोंछिए, फिर आप इसे धो भी सकते हैं, नहीं तो ड्राई करके पोंछ दोगे तो आपके हाथ बिल्कुल नहीं चिपकेंगे। इस तरह से आप सारे स्टिकर को निकाल सकते हैं, जहाँ से आपको स्टिकर निकालना है। उसके बाद आप वैसलीन का प्रयोग कर सकते हैं। आई थिंक आपको ये टिप्स भी पसंद आई होगी। चलो चलते हैं नेक्स्ट टिप्स की तरफ आगे बढ़ते हैं। बहुत ही यूजफुल टिप्स है। देखिए जैसे हम सिलाई का काम करते हैं तो हमारे silai machine के ऐसे कई पार्ट होते हैं जिनमें जंग लग जाती है और उसे ठीक कराने के लिए हम किसी मैकेनिक को ढूंढते हैं या खुद उसे चेंज करने की कोशिश करते हैं। तो इसके जो मशीन के पार्ट होते हैं बहुत महँगे आते हैं, तो वो पार्ट ठीक करने के लिए हम वैसलीन का प्रयोग कर सकते हैं। तो वैसलीन से क्या होता है, उसके जो पार्ट में गंदगी जमा हो जाती है वो बहुत आसानी से साफ़ हो जाती है। जंग के निशान भी होते हैं वो बहुत आसानी से छूट जाते हैं। एक बार ट्राई करके देखना, बहुत ही यूजफुल टिप्स है। तो जो लोहे की चीज़ें होती हैं उनमें जंग लगती है, उसे छुड़ाने के लिए ये वैसलीन बहुत ही फ़ायदेमंद है। और इससे क्या होता है, जैसे हम एक बार वैसलीन से साफ़ कर देते हैं, जो धूल मिट्टी जमती है वो इतनी नहीं जमती है। जैसे हम कोई ऑयल, सरसों ऑयल वगैरह हम इस्तेमाल करते हैं, उससे क्या होता है हमारी चीज़ें ख़राब हो जाती हैं।
और मशीन का जो ऑयल होता है उसे आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये बहुत ही यूज़फुल टिप्स है, एक बार आप ट्राई करके देखना। तो जैसे नीडल होती है और सेटिल होती है, उसके बीच में भी ये जंग लग जाती है, उसे भी हम आसानी से साफ़ कर सकते हैं। आई थिंक आपको ये टिप्स भी पसंद आई होगी। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर कर देना। चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you.